यह एक कुता है जिसका कोई मालिक नहीं है। सिर्फ इसलिए कि इसने एक बार तीन हजार लोगों को मार डाला था। लेकिन एक दिन लीजा ने इसे अपना लिया। उसे लगता है कि यह कुता बहुत कोमल है। उसने स्टोर मैनेजर से भी पूछा। इतना प्यारा कुता यहा पापस आए। लेकिन सान्विच चला गया था। उसने वाइट फेदर को देखा। जाने दो। जाने दो। कुते को लगा कि वह समझ गया है और उसने जल्दी से उसे अपने मुह में डाल लिया। लीजा को लगता है कि उनका कुता बहुत चालाग है। एक दिन जब रहे घर लोटी तो उसने कुते को नहीं देखा। एक छोटी सी केंद लुढ़त रही थी। लीजा आकरशित करने के लिए एक छोटा सा तार रखती है। यहां से चले जाओ। जब आप अकेले होते हैं तो आप क्या करते हैं। ओह आदमी। क्या बक्वास है। बह नहीं जानती थी कि क्या गलत था। उसे शक है कि यह कुता पहले भी पुश अपस कर चुका है। इस समय लीजा ने कुते को उसके सामने चलते देखा। उसने कुते को उठाया और पाया की दीवार पर एक गहरी खरोंच थी। उसने बस यहीं सोचा कि यह कुता बहुत ताकतवर है। कुट्टा भॉकता रहा। वह आदमी खड़ा हुआ और कुट्टे पर चिलाया। लीजा जाने से बचने के लिए बाथरूम जाने का बहाना बनाती थी। आदमी बाहर जाता है और फोन सर्फ करता है। जाहिर है वह एक पीशर्म आदमी है। लेकिन उसने अचानक कुछ सुन लीजा बाथरूम से बाहर आई। उसने कुट्टे और आदमी को नहीं देखा। लीजा ने दरबाजा खुला देखा और सोचा कि कुट्टा भाग गया है। वह बाहर गई और जमीन पर एक फोन गिरा देखा। इतने में कुट्टे के भॉंकने की आवाज आई। वह वह व घटना में था। लेकिन वह अभी भी कुट्टे के बारे में मिश्चत नहीं थी। वह कुट्टे को चेकप के लिए पशू चिकित साले ले गई। कुट्टे को कोई दिक्कत नहीं है। पंखो पर लगा खोन किसी और का है। जब वह घर लोटी तो उसकी मुलाकात घर के मा लोचना की। शाम को समस्या दिखाई दी। गह मकान मालिक के पास किराया देने गई थी। लेकिन दरवाजा बन नहीं था। लीजा अंदर चली गई और उसने बाथरूं का दरवाजा खुला पाया। उसने साबधानी से अंदर कदम रखा। आप केवल चार पाउंड के हैं। खुता मासूम लग रहा था और एक तरफ भाग गया। इस बिंदू पर उसने कुत्ते की रक्षा करने का फैसला किया। उसने अपराद स्थल की सफाई की। फिर शव को पैटकर कार में डाल दिया। एक कड़्धा खोधने के लिए एक ज लेकिन लीसा बहुत उत्सुक महसूस करती है। उसने खोच के लिए अपने फोन का इस्तिमाल किया। खुते लोगों को क्यों मार सकते हैं। लेकिन सभी बड़े और बहादुर खुते दिखाई दिये। वह एक पत्रकार है। उसने अपने मकान मालिक की गुमशुद्गी क को एक लेक ने लिखा था। अप्रत्याशित रूप से उस लेक ने एक पुरसकार जीता। खुते ने उसका जीवन और भी सौभाग्यशाली बना दिया है। वह पुरसकार वापस घर ले गई। इसमें राशी देखी। क्या बक्वास है। पता चला कि संपादक ने लीसा क का बोनस काट लिया था। वह क्रोधित होकर संपादक को खोजने के लिए कुते को ले आई। उसने गुस्से में उससे सवाल किया। संपादक भी उन्हें लगातार डांटते थे। अंततह उसे निकाल दिया गया। आपके डेस्क पर सामान। खुते ने संपादक की और खाग गया। खुता। लिसा ने संपादक को गिरते देखा। वह तेजी से भागी। कुते का फर खुन से सना हुआ था और उसका चहरा देनिया था। अच्छा बच्चा। अच्छा बच्चा। उसने कुते को दोश नहीं दिया। उसने यह भी महसूस किया कि यह करना सही था। वह शव को घसीबते हुए छट पर ले गई। नाटक करते हुई कि संपादक की मृत्यू आत्महत्या से हुई। घर आकर उसने कुते को नहलाया। सुखाया जा रहा कुता बहुत प्यारा लग रहा है। क्योंकि संपादक मर चुका है। लीसा को पदोनत किया जाता ह और धीरे-धीरे प्रमुक हो जाता है। और वह करीब 40 साल से सिंगल है। रोमान्स भी बहतर है। उसका एक पुलिस बॉइफरेंड है। लगता है सब कुछ बहुत अच्छा चल रहा है। लेकिन शीग रही समस्या उत्पन हो गई। पुलिस को पता चला कि ग्रहस्वामी क हत्या की गई है। और लीसा भी एक संदिक्त बन गई। एक दिन उसका सबसे अच्छा दोस्त उसके घर आया। लीसा की भाबनाई बहुत खराब है। उसकी अपनी बेस्ट फ्रेंड से बहस हो गई। दोस्त को कुटा खीच कर नीचे ले गया। खुता उसकी पैंड के पे गुरा लड़का। वह एक संसान जगह पर चली गई। इस पार अपने सबसे अच्छे दोस्त को दफनाना था। वह जानती थी कि वह अब इस कुट्टे को नहीं रख सकती। उसने कुट्टे को कार से बाहर निकाला। तुम एक अच्छे लड़के हो। मा तुम से बहुत प्यार करती है। वह वास्तव में अपने कुट्टे से प्यार करती है। लेकिन इसे अब और नहीं बढ़ा सकती। फिर वह कार में बैट गई। खुट्टे ने मालिक को जाते हुई देखा। कोई नहीं जानता कि वह क्या सोच रहा है। जब लीसा ने दरवाजा खोला। अब उसने इसे और नहीं बढ़ाया। लेकिन उसने विश्वास नहीं किया और सीधे उसे हतकरी लगा दी। मैं अब बहुत गुसे में हूँ। दरवाजा एक तीवर ध्वनी प्रसारिक करता है। खुटे ने उसका गुसा भाप लिया और पलट गया। बताया तो यह सिर् अब वह समझ गई। वह व्यक्ति आप नहीं है। सब कुछ ठीक था। वह चला गया। खुटे ने उसे नीचे धकेल दिया। लेकिन लीसा ने शानती से यह सब देखा। जैसा उसने कहा। नया कुटा उसका दोस्त है जो हमेशा उसके साथ रहता है। खाफी देर बार किसी को उमीद नहीं थी पुलिस करने के शरीर पर गहरे काटने का निशान। इसे इस चोटे से कुटे ने बनाया है। फिर लीसा एक मानसिक अस्पताल में दाखिल हुई और कुटे को गोद लेने की दुकान पर लाया गया। एक आदमी जिसने इसे देखा उसे पसंद आय उन्होंने इस कुटे को गोद लेने का फैसला किया। फिल्म समाफ्थ होती है। मेरे पास एक कुटा भी है। मैं बहुत चिंतित हूँ क्योंकि कोई भी अनुसरन नहीं करता है। खृपया अपने लिए विचार करें।